ओम साई राम। मैं लक्ष्मी नितिन डांगे नागपुर से हूँ। मैं और बाबा, अगर मैं ऐसा कहना चाहूँ तो मुझमें बाबा ऐसा फील होता है, ऐसा कहने की इच्छा होती है। बट मोस्टली ऐसा देखा गया है कि अगर मैं अपने बारे में कहूँ तो मैं बाबा को मेरे से पहले मेरे हस्बैंड से कनेक्ट हुई, मतलब मैं मेरे हस्बैंड से कनेक्ट हुई इन द ईयर 1998 और 98 से अगर मैं करूँ, मेरे मेरे हस्बैंड 1994 से बाबा के दर्शन के लिए शिरडी आते थे, वो तब से कनेक्ट हुए हैं। बट मैं उनसे जब कनेक्ट हुई 1998 में, तब से ही मैं बाबा को धीरे धीरे जानने लगी थी। और उसके बाद में मुझे जो अनुभव आए हुए हैं मैं आज आपके साथ में शेयर करने के लिए आई हूँ। और चीज़ें इस तरह से जुड़ी, इस तरीके से आगे बढ़ती गई कि मुझे ये बाबा के अनुभव हैं, ऐसा बहुत जगह पे मुझे ऐसा महसूस हुआ। तब तक के तो साईं बाबा बस इतना जानती थी, और दैट टू मेरे फादर की दूर की सिस्टर हैं एक, उनके थ्रू मैं जानती थी कि हाँ वो शिरडी आती हैं और she is a very devoted lady, बहुत ज़्यादा कनेक्ट है वो बाबा से और बाबा की भक्त हैं बहुत गहरी। इस हिसाब से मैं बाबा को बस इतना ही जानती थी। मगर 98 में मेरे मेरे हस्बैंड के थ्रू जब हम लोग मिलते थे तो we used to go to Sai Mandir, Sai Mandir जाया करते थे हम लोग और फिर घूमने जाया करते थे। तो उस तरीके से बाबा से मैं मिली या मेरा बाबा से जुड़ाव बढ़ता गया उसके बाद में। और हम लोगों का ऐसा हुआ कि हम लोग नागपुर के करीब भंडारा करके है, वहाँ रहते थे। और शुरुआती दौर में जब मेरी शादी हुई तो हम लोग फाइनेंशियली बिल्कुल स्टेबल नहीं थे। बट उस वक्त तक के ऐसा हो गया था कि मैं भी अपना छोटा मोटा अर्निंग करती थी, मेरे हस्बैंड भी थोड़ा छोटा मोटा अर्निंग करते थे। और उसके बाद में धीरे धीरे करके हम लोगों ने देखा कि वो उतना कुछ अच्छे से हो नहीं रहा थी, रही थी चीज़ें, ठीक तरीके से वर्कआउट नहीं कर रही थी। बस 2001 में हम लोग पहली बार शिरडी गए। मैं, मेरे हस्बैंड, मेरे father in law, mother in law, हम लोग सब जन मिलके शिरडी आए। शिरडी आने के बाद में बाबा के सामने उस वक्त मैंने और मेरे हस्बैंड ने कहा था कि इसके बाद में बाबा बस इतनी ताकत देना कि हमको उधार करके शिरडी ना आना पड़े। हम लोग उस वक्त हम लोग फील करते थे कि नहीं, बहुत दिक्कत से आए थे हम लोग जब आए थे तो, तो यही फील किया हमने कि हमको उधार करके ना आना पड़े, खुशी खुशी आए आपके दरबार में आए तो बस ऐसा कुछ कर दीजिए। ये थी 2001 की बात। और हमको हर साल बुलाइए, हम हर साल आना चाहते हैं, ये भी हम लोगों ने बाबा से कहा था। तो बाबा तो डेफिनेटली अपने भक्तों की पुकार सुनते ही हैं और हम तो छोटे-छोटे बच्चे हैं उनके, तो ज़रूर उन्होंने हमारी बात सुनी और हर साल हम लोगों को बाबा ने बुलाया। और जिस जिस तरीके से हम लोग आगे बढ़े, तो हम लोग पहले भंडारा में थे, कैंटीन थी, फिर उसके बाद में हम लोग नागपुर आए। नागपुर में जॉब ढूंढने से लेके सारी चीज़ें हुई। तो ये करीबन दौर था 2002 से लेके 2002 में हम लोगों ने जॉब ढूंढ के सारी चीज़ें रूल आउट होके हम, मेरे फादर इन लॉ जो है वो बहुत अच्छा भजन गाते हैं, तो हमारे घर में सब जन, सबको आदत है और सब हमारे घर में भजन कीर्तन ये सारी चीज़ें होती है। तो हम लोगों के भजन में एक भजन हुआ करता था, मेरे घर के आगे साईनाथ तेरा मंदिर बन जाए। तो जब ये ये जब भजन गाते थे तो पहले मैं गाया करती थी, उसके बाद में मेरा बच्चा छोटा जो है उसको भी ये भजन, बाबा का पहला भजन अगर उसने गाया है तो यही गाया है कि मेरे घर के आगे साईनाथ तेरा मंदिर बन जाए, जब खिड़की खोलूँ तो तेरा दर्शन हो जाए। बस ये बात बाबा ने इतनी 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 शिद्दत से मान ली हम लोगों की कि आज 2011 में जब हम लोगों ने घर ख़रीदा तो बिल्कुल उसके सामने मंदिर है, साइड से अगर देखो तो, और मेरे घर के किसी भी पोर्शन में, आगे वाले आंगन में मैं खड़ी, दरवाजे में खड़ी हो जाऊं, चाहे मैं ऊपर के गैलरी में खड़ी हो जाऊं या टेरेस पे खड़ी हो जाऊं, वहाँ से बाबा का मुख दर्शन, बाबा के उस मंदिर के खिड़की से मुख दर्शन हो जाता है। इतनी बात बाबा ने हमारी मानी है, इतना हमारा ध्यान रखा है, इतना हमसे प्यार करते हैं बाबा। उसी के साथ मैं एक और चीज़ शेयर करना चाहूँगी। जब 2003 की बात है ये, 2003 में जब हम लोग ट्राई कर रहे थे कि हमको बच्चा होना चाहिए, तो उस वक्त एक सपना, 9 मार्च 2003 की बात है, मुझे ऐसा सपना आया कि एक बहुत काला सा ऐसा कोई पीछे बैकग्राउंड ऐसा पत्थर है और उसके सामने बाबा ऐसे दो सीढ़ियाँ लगी हुई है और उस सीढ़ियों के सामने, सीढ़ियों के ऊपर बाबा का वो जो पत्थर रहता है जिस पे बाबा बैठते थे, बाबा का जो स्थान है बैठने का, वो रखा हुआ है। उसके पीछे काला वाला एक बहुत काली दीवार है, जैसे जली कुछ दीवार होगी काली सी ऐसे, और उसके ऊपर ऑरेंज ऑरेंज कलर के वस्त्र परिधान किए हुए बाबा बैठे हैं। और ऐसा दिखा, और एग्जैक्टली उसके ही सामने में बहुत बड़ा स्विमिंग पूल दिखाई दिया। ये सब मैं सपने में देख रही थी। बहुत बड़ा स्विमिंग पूल है और बाबा के बिल्कुल अपोजिट साइड में स्विमिंग पूल के इस तरफ कोई कोच जो है वो बच्चों को, उनके उनके पेरेंट्स और बच्चे आए हुए हैं, वो ट्रेनर है, वो स्विमिंग का ट्रेनिंग देते हैं। और वो ऐसे दिखाई दिया कि वो बच्चों को और पेरेंट्स को कुछ आ, कुछ सिखा रहे हैं या कुछ बता रहे हैं, कुछ गाइड कर रहे हैं। और उतनी ही देर में उस फ्लोर से चलते हुए एक छोटी सी बच्ची जो है वो पानी की ओर जा रही थी और कुछ दूरी पे मैं खड़ी थी। मतलब मेरे सामने बाबा है ऐसे, बीच में पानी का जो स्विमिंग पूल है वो है, उसके एक तरफ जो है वो ट्रेनर जो है वो स्विमिंग के टेक्निक्स बता रहा है, पेरेंट्स के साथ में डिस्कस कर रहा है, और दूसरी तरफ मैं खड़ी हूँ और ज़ोर ज़ोर से चिल्ला के कह रही हूँ कि थोड़ा देखो वो बच्ची डूब जाएगी, बच्ची पानी के पास जा रही है, बच्ची डूब जाएगी। फिर भी किसी का ध्यान नहीं, कोई मुझे सुन नहीं पा रहा है। और मुझे कहीं ना कहीं मेरे बैक ऑफ द माइंड में ये था कि मुझे तैरना नहीं आता है, बट ये जानते हुए भी मैं ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रही हूँ और कोई मुझे नहीं सुन पा रहा। और ऑल ऑफ अ सडन वो बच्ची पानी में गिर गई। जैसे ही पानी में गिरी तो मुझे महसूस हुआ कि नहीं, ये बच्ची डूब जाएगी, तो मैं दौड़ते हुए बिना ये सोचे, जबकि मुझे चल रहा था दिमाग में कि मुझे तैरते नहीं आता है, फिर भी मैं पानी में ज़ोर से छलांग मारा मैंने भी। जैसे ही छलांग मारा तो मैंने मैंने ये महसूस किया कि मेरे पैर के तलवे के नीचे, राइट लेग के नीचे बच्ची की पीठ मेरे साथ में नीचे जा रही है। तो ये जब मुझे महसूस हुआ कि मेरे साथ बच्ची नीचे जा रही है पानी में, तो मैंने तुरंत में अपना एक राइट जो हैंड है वो मैंने नीचे रख के, और मैं भी पानी में नीचे ही जा रही हूँ, तो मैंने जैसे ही हाथ नीचे किया और बच्ची को पकड़ने गई तो बच्ची का कोई कपड़ा जो है, पीठ से कपड़ा ऐसे ऊपर ले आई मैं, और जैसे ही बच्ची को ऊपर ले आती हूँ तो मैं खुद भी ऊपर आ गई बच्ची के साथ। और जैसे ही ऊपर आई और मैं देख रही हूँ तो ऑल ऑफ ए सडन दूसरी ओर मुझे जहाँ बाबा बैठे हुए थे, मुझे ऐसे दिखाई दिया कि बाबा ऐसे दौड़ते हुए जैसे नीचे आते, बस सीढ़ियों से नीचे उतरे, वो बच्ची को बचाने के लिए जैसे बाबा दौड़ के आ रहे थे ऐसे। और जैसे ही मैंने ऊपर किया तो उन्होंने सडनली ऐसे देखा मेरी ओर, और देख के उन्होंने थोड़ा सा एक हल्की सी स्माइल दी और बस यूं करके उन्होंने इतना कहा, और फिर वो दो सीढ़ियाँ ऊपर चढ़ के फिर जगह पे बैठ गए। और ये सब होने के बाद में, ये थी 9 मार्च की बात, और 25 मार्च को मुझे पता चला कि मैं प्रेग्नेंट हूँ। ऐसा भी चमत्कार बाबा ने दिया है। और इससे भी चमत्कार मैं ज़्यादा बड़ा ये बताना चाहूँ कि ये तो बात थी 2004 की, 2004 9 मार्च 2004 की बात थी ये, जब मुझे ये सपना दिखा था। 25 मार्च 2004 में मुझे कंसीव हुआ करके न्यूज़ आया, और 2015 या 16 की बात है, यहाँ साई तीर्थ है शिरडी में, जो बहुत बहुत ही खूबसूरत जगह है। साई तीर्थ के बिल्कुल आगे में प्ले ये है अपना वाटर पार्क है। वाटर पार्क में जैसे ही आप एंटर करते हैं तो आपके राइट हैंड साइड में ही एक पोर्शन में सेम वही चीज़ है। मैं यही सोचती थी कि ऐसे कहाँ दिखेगा जहाँ बाबा भी है, जहाँ स्विमिंग पूल भी है, जहाँ पानी भी है, जहाँ पे लोग भी रहेंगे। तो आज आप जाके ज़रूर देख सकते हैं कि मैं 2015 या 2016 में इसका कंस्ट्रक्शन हुआ है उस वाटर पार्क का। वहाँ पे देख सकते हैं कि वैसी ही काली दीवार है पीछे में, वैसे ही दो स्टेयर्स हैं, उस पे बाबा का आसन है, वहीं ऑरेंज कलर के जो कलर के जो कपड़े थे, मतलब मैं जब साई तीर्थ गई थी उसके बाद में, और उसके बाद में उन्होंने एक कूपन दिया था मुझे कि आप देख सकते हैं जाके अंदर वाटर पार्क से देख सकते हैं। तो जब मैं गई तो मैंने अपने हस्बैंड को भी बताया कि देखो जो मैं देख रही थी 2004 की बात, आज मैं देख रही हूँ कि ऐसा क्या ऐसा दिख रहा है, वैसे ही है, काली दीवार, दो स्टेयर्स, बाबा का आसन, बाबा उस दिन भी ऑरेंज कलर के कपड़े ही पहने हुए थे, आगे में स्विमिंग पूल है, बच्चे, पेरेंट्स ये सब वहाँ पे है। वहाँ का जो वो सिक्योरिटी वाला जो रहता है, जो पानी में जो गार्ड जो रहता है, जो केयर करता है बच्चों की डूबना नहीं चाहिए, वो वहाँ खड़ा था। और मैं वहीं खड़ी होके ये सब देख रही थी जहाँ मैंने देखा था खुद को सपने में। तो ये ऐसा भी एक्सपीरियंस मुझे आया हुआ है कि जो मेरे बच्चे को लेके, जो मेरी प्रेगनेंसी को लेके ये मैंने एक्सपीरियंस किया है। ये बहुत मेरे लिए, आज भी मुझे इस चीज़ के लिए बहुत गूज़बम्स आते हैं। जब भी मैं बताती हूँ तो मैं मैं यकीन नहीं कर पाती कि इतने लेट जुड़ने के बावजूद भी बाबा इतनी ज़्यादा केयर करते हैं।
और इतना इतना कनेक्ट फील करती हूँ। ऐसे कई से एक्सपीरियंस है मेरे पास में। इससे एक और एक्सपीरियंस मैं शेयर करना चाहूँगी। हर एक के लाइफ में अप्स एंड डाउन्स आते हैं, सारी चीज़ें रहती हैं, लेकिन एक पल ऐसा भी आता है कि जब हम फील करते हैं कि नहीं कुछ नहीं है, या हम लोग कभी ये फील करते हैं कि मेरे साथ कोई नहीं है, कहीं तो ऐसी एक सिचुएशन आती है। तो एक रात ऐसा ही हुआ कि मुझे ऐसा फील हो रहा था कि नहीं, मैं बहुत अकेली सी पड़ गई हूँ, अब मेरे पास कोई नहीं है। और मैं फील कर रही थी कि मुझे कुछ तो ऐसा हो कि मुझे कोई तो ऐसा महसूस हो कि मुझे बोले कि हाँ मैं तुम्हारे पास हूँ। उस वक्त ऐसा हुआ कि मैं सो रही थी रात में और मैं बेड पे ना सोते हुए उस दिन मैं नीचे सो गई थी, जस्ट एक तकिया लेके मैं सो गई और बहुत रो रही थी मैं। और रोते में मुझे, मैंने बाबा को सिर्फ इतना याद किया कि बाबा अगर आप हैं तो आप जानते हैं कि मेरे साथ में कोई भी नहीं है, अब मैं इतना ज़्यादा अकेले फील कर रही हूँ कि मैं कुछ भी किसी से डिस्कस नहीं कर सकती, तो मुझे सिर्फ इतना इशारा दे दो कि हाँ मैं आपके साथ हूँ। ऐसा भी अगर आप मुझे इशारा दे देते हैं तो मैं कम से कम उस चीज़ से निकलने के लिए मुझे रास्ता दिखेगा। और आप यकीन मानिए, मैं रात को ये बोलते हुए सोई हूँ, रोते हुए सोई हूँ, लेकिन रात के करीबन ढाई तीन बजे की बात है कि मुझे ये महसूस हुआ कि मेरे सिरहाने बाबा बैठे हैं और उन्होंने बहुत ही प्यार से मेरे सिर से हाथ घुमाते वक्त बाबा ने मुझे कहा कि तू ऐसा क्यों सोचती है कि तेरे साथ कोई नहीं है, यकीन मान मैं तेरे साथ में हूँ, मैं तेरे साथ में हमेशा खड़ा रहूँगा। और ये जब उन्होंने मुझे कहा तो मुझे ये मालूम था कि मैं रात को रोते हुए सोई हूँ या मैं रो रही थी उस वक्त जब मैं सो रही थी, लेकिन जब उन्होंने मुझसे ये कहा तो उस वक्त से लेके तो सवेरे उठने तक के मेरे चेहरे पे हंसी थी। मैं इतनी अंदर से खुश थी कि मैं अंदर से महसूस कर रही थी कि मुझे बहुत खुशी हो रही है, जो कि मैं जता नहीं पा रही थी किसी को। बस सवेरे जब उठी तो मैंने मेरे हस्बैंड को बताया कि मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, मुझे जो कि सपना भी याद नहीं आ रहा था कि मैंने क्या देखा था। जब सवेरे उठी तो मैं बस अपने हस्बैंड को बोल रही थी पता नहीं मुझे आज बहुत अच्छा लग रहा है, मुझे आज बहुत खुशी महसूस हो रही है, मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं अंदर से इतनी खुश हूँ कि मैं लोगों को जा जा के बताऊँ कि मुझे बहुत खुशी हो रही है और पता नहीं मुझे क्यों खुशी हो रही है। लेकिन जैसा जैसा दिन चढ़ता गया तो मुझे महसूस हुआ कि मैंने क्या देखा। उस दिन मुझे महसूस हुआ कि आप सिर्फ पुकारो एक बार, सिर्फ पुकारने भर की देरी है, आप उनको महसूस कर सकते हो, आप उनको जान सकते हो, आप हर सिचुएशन में देख लो, आपके साथ खड़े रहेंगे वो, जहाँ कोई खड़ा नहीं ऐसा महसूस करोगे। आप बस श्रद्धा रखो और सबूरी रखो। सबूरी बहुत ज़रूरी है। इंसान हर बार एक ही गलती करता है कि जब कठिन समय आता है तभी वो भगवान को सिर्फ याद करता है। अरे सुख में भी याद कर लो, जो दे रहा है इतनी इतनी खुशी दे रहा है, हर पल की खुशी दे रहा है। बस खुशी आ गई तो मैंने ये किया, मैंने वो किया, मेरा ऐसा मेरा वैसा, और जब दुख आ जाए तो भगवान आपका ध्यान ही नहीं है मेरी तरफ, भगवान ये नहीं, भगवान वो नहीं।
कहते हैं ना, बाबा ने सच्चरित्र में लिखा है कि क्या आप खाना खाने से पहले या कुछ भी खाने से पहले क्या आप एक बार मेरा स्मरण करते हैं? हमारा स्मरण होता है कि क्या चीज़ बनी है, आज नमक कम है, आज तीखा कम है, आज ये है, आज वो है, आज मुझे ये खाने का मन है। कभी एक बार बोल के तो देखिए कि बाबा आइए, साथ में खाइए मेरे, मैं जो खा रहा हूँ, जो आपने दिया है उसी में मेरे साथ खाइए। एक बार एक बार आप बोल के देखिए, आप महसूस करेंगे कि आपके साथ वो खा रहे हैं, वो आपके साथ में हैं। आप ज़रूर ये महसूस करेंगे। ऐसा एक और इंस्टेंस ऐसा हुआ कि हमारे यहाँ साई मंदिर बना। अब साई मंदिर बनने का भी किस्सा मैं आपके साथ में ऐसा शेयर करना चाहूँगी कि हमारे यहाँ बिल्डर ने साई मंदिर का ढांचा तो बना के दिया था, लेकिन हमारे पास में समझ नहीं आ रहा था कि क्या क्या कौन सी मूर्ति रखे या कौन से भगवान की स्थापना करे। मगर बाबा को आना था, मेरे घर के आगे साईनाथ तेरा मंदिर बन जाए। जब ये मंदिर बनना था या जब बाबा की मूर्ति आनी थी तो सबके साथ में मीटिंग हुई। कोई कह रहे थे गणेश जी बिठाएंगे, कोई कह रहे थे शंकर जी बिठाएंगे, जिनके जो इष्ट देव हैं, जिनके जिनकी श्रद्धा है, उस हिसाब से वो कह रहे थे कि ये करेंगे, ये बिठाएंगे। But all of a sudden सबके मन में एक ही ख्याल आया कि सबका मालिक एक। जब सबका मालिक एक ये ख्याल आया तो सबने कहा कि बाबा बिठाएंगे, बाबा को बुलाएंगे, हम अपने कॉलोनी में बाबा को बुलाएंगे। जब ये बात हुई तो फिर डिस्कशन शुरू हुआ कि ठीक है, बाबा की मूर्ति ले आएंगे, बाबा की स्थापना करेंगे यहाँ पे। जब ये बातें हुई तो शुरू हुआ सफ़र कि कहाँ से लाएंगे बाबा की मूर्ति। और जब हम लोगों ने कॉलोनी में बात की तो डोनेशन भी सही से नहीं आ रहा था, कहाँ से आएगा पैसा, कितनी कितनी की मूर्ति आएगी। जब हम लोगों ने इसका इन्वेस्टिगेशन शुरू किया, इसके बारे में पूछताछ शुरू की, जब जानकारी लेनी चाहिए तो हर कोई बता रहा था ये इतने की आएगी, ये दो लाख की आएगी, ये पाँच लाख की आएगी। तो यहाँ तो हमारे हाथ पैर ठंडे होने शुरू हो गए थे कि इतना तो इतना तो डोनेशन ही नहीं आया था, इतना तो डोनेशन आने की गुंजाइश भी नहीं थी, तो ये आएगा कहाँ से ये सारी चीज़ें। हम लोग इसी में थे। उसी वक्त मेरा जॉब भी शुरू था। वो जॉब में भी मेरा मन नहीं लगता था क्योंकि मैं फील्ड वर्क करती हूँ और मुझे सिटिंग जॉब था, तो मैं कई बार वहाँ से छुट्टी ले लेती थी, दस दिन की छुट्टी, चार दिन की छुट्टी, जबकि जॉब्स में छुट्टी लेते नहीं बनती। लेकिन ऑल ऑफ अ सडन ऐसा हो गया कि कोई इनिशिएशन लेने को ही तैयार नहीं था, कुछ भी नहीं था, वो बात वहीं की वहीं रह गई। फिर मैंने ऑल ऑफ अ सडन मुझे कुछ अपेंडिक्स का पेन वगैरह शुरू हुआ, इस वजह से फिर मुझे छुट्टियाँ लेनी पड़ी, मैंने वो जॉब भी ड्रॉप कर दिया और मैं ऑपरेट होने के बाद में मैं घर पे रेस्ट कर रही थी। उसी दौरान मेरी कुछ फ्रेंड्स मेरे पास में आई और मुझे बोलने लग गई कि लक्ष्मी तो हमेशा बोलती है ना कि आ, बाबा की मूर्ति आनी चाहिए, बाबा की मूर्ति आनी चाहिए। चल जेंट्स का तो मुझे पता नहीं कि कहाँ तक क्या पहुँचता है, उनको अपने काम से समय नहीं मिलता है। तो एक काम करते हैं ना, हम ही लोग डिसाइड करते हैं, हम ही लोग कुछ तो भी इनिशिएशन लेते हैं, हेल्प तो अपने को जेंट्स करेंगे, हमारे हस्बैंड हमारे हम लोगों को मदद करेंगे, तो चलो कुछ ऐसा करते हैं कि जिससे हम लोग बाबा की मूर्ति के लिए कुछ तो शुरू कर पाए, तो बता तो सही क्या कर सकते हैं। वो कोइंसिडेंस देखिए, जब बाबा को आना होता है तो कैसे कैसे सारी चीज़ें जुड़ के आती है। मैं जो कि एक मिनट दे नहीं पा रही थी अपने काम में से, तो मैं उस वक्त घर पे थी दो महीनों के लिए। उस दो महीने के ड्यूरेशन में मैंने मेरे हाथ से बाबा ने वो कार्य करवाया कि हम लोगों ने उसके बारे में प्लान अप किया, मूर्ति की इन्फॉर्मेशन निकालने की कोशिश की, ये सारी चीज़ें हो रही थी। और मैंने अपने हस्बैंड के साथ में डिस्कस किया तो मेरे हस्बैंड बोले कि अरे कोई बड़ी बात नहीं है, आजकल ऑनलाइन सब कुछ अवेलेबल हो जाएगा, मूर्ति जो बनाते हैं उनका नंबर, सारी चीज़ें अवेलेबल हो जाएगी और जयपुर से ले आएंगे मूर्ति करके। फिर हम लोगों ने ये सारी चीज़ें हम लोगों के फ्रेंड्स के साथ में, कॉलोनी के लोगों के साथ में डिस्कस की और उन्होंने कहा बिल्कुल बिल्कुल हम लोग मूर्ति ले आएंगे और जयपुर से ही ले आएंगे। और देखिए कोइंसिडेंस कैसा होता है, जैसे बाबा बोलते हैं कि कोई फ़र्क नहीं होता है, हिंदू मुस्लिम कोई भी हो, कोई फ़र्क नहीं होता है। तो बाबा ने जो लेके जा लेने के लिए जा रहे थे मूर्ति, उनमें एक खान साहब करके हमारे कॉलोनी में, वो भी हमारे कॉलोनी से वो भी जा रहे थे उनके साथ में, कुछ और लोग भी जा रहे थे जुड़ते हुए। तो ये सारे दस ग्यारह लोग ये लोग गए थे जयपुर। और यहाँ से मेरे हस्बैंड ने पूरी इन्फॉर्मेशन निकालनी शुरू की थी। नितिन डांगे है मेरे हस्बैंड, तो उन्होंने इन्फॉर्मेशन निकालनी शुरू की तो उनको ऑनलाइन दिखाई दिया कि शर्मा जी करके कोई वहाँ दिखाई दिए, जिन्होंने जिनसे मेरे हस्बैंड ने कांटेक्ट किया, उन्होंने बातचीत की, इन लोगों की बातचीत शुरू थी। और इधर जो कॉलोनी के जो लोग थे, यहाँ से जो कुछ जेंट्स गए हुए थे, वो लोग भी वहाँ पे इंफॉर्मेशन निकाल रहे थे। जयपुर गए थे, जयपुर पूरा खंगाल रहे थे वो, यहाँ वहाँ जयपुर के जो जो भी नामचीन कलाकार के बारे में बता रहे थे सब जगह। तो कहीं तो कॉस्टिंग बहुत ज़्यादा हो रही थी, कहीं मूर्ति देखते से ही एक झलक में जो पसंद आने वाली होती वो नहीं हो रही थी, कहीं मूर्ति बहुत छोटी मिल रही थी। तो ऐसे कई सारे प्रॉब्लम्स आ रहे थे, तो कहीं तो जच नहीं रही थी, मतलब एक नज़र में बस डिसाइड ये हुआ था कि एक नज़र में जो बाबा की मूर्ति भा जाए बस वही मूर्ति ले आएंगे। और यहाँ से यही बोल के गए थे बाबा को कि बाबा बस आप ये काम कर देना। और मेरे हस्बैंड से फिर मेरे हस्बैंड ने फिर उनसे कांटेक्ट किया कि पसंद आई क्या मूर्ति, पसंद आई क्या? कह रहे थे नहीं यहाँ पे ऐसी है, यहाँ पे वैसी है। आखिर में मेरे हस्बैंड ने कहा कि सब मूर्तियाँ देख के हो चुकी है, आप मैं जो एक बार बोल रहा हूँ कि आप उनके पास भी जाके देखिए, वहाँ पे भी आप देखने के बाद में शायद हो सकता है वहाँ की जच जाए। तो बोले जब पूरा जयपुर ढूंढ लिया, बाहर ढूंढ लिया, वहाँ नहीं जची तो और कहाँ जचेगी करके। इन्होंने कहा नहीं एक बार देखो तो सही, मैं उनसे बात कर रहा हूँ, उनका भी मुझे बार बार फ़ोन आ रहा है, तो थोड़ा देखिए बताइए मुझे आप कि अगर वो जच गई तो हो सकता है वहीं अपने बाबा ने कुछ लिखा होगा अपना।
अब सबने डिसाइड किया जब इतना बोल रहे हैं डांगे साहब बोले तो चलो चलते हैं। फिर वो लोग एड्रेस वगैरह लेके वहाँ गए। जाने के बाद में हर जगह दो फुट या तीन फुट की मिल रही थी मूर्ति, जितने कॉस्टिंग्स में वो लोग बता रहे थे उसमें इतनी आएगी, हमारे बजट में जो है थोड़ा बहुत इतना जम सकता है, हम लोग ऐसा सोच रहे थे बन जाएगा हमारा काम वहाँ तक। लेकिन जब ये एक शर्मा जी के पास में गए वो लोग, जाने के बाद में एक तो जयपुर के पूरे बाहर है कहते हैं उनका घर, हम लोगों ने तो आज तक नहीं देखा, मैंने और मेरे हस्बैंड ने आज तक उनका घर नहीं देखा हुआ है, बट जो गए थे उन्होंने ही बताया कि जयपुर के पूरे बाहर में है वो, और उनके घर में करीबन साढ़े तीन पौने चार फुट की वो मूर्ति है और उस पर कपड़ा लगा हुआ था। और जब उन्होंने बात की शर्मा जी से, जब शर्मा जी को बताया कि ऐसे ऐसे डांगे जी की तरफ से हम लोग आए हुए हैं करके, तो उन्होंने बताया हाँ हाँ मैं आप, आप ही की राह देख रहा था, आप लोग आने वाले थे, मुझे बताया था, मैं आज ही उनसे सवेरे बात की और उन्होंने अभी मुझे बताया कि आप लोग आ रहे हैं, आइए देख लीजिए मूर्ति करके। उन्होंने वो जो मूर्ति है जो अभी हमारे साई मंदिर में है, वो मूर्ति उन्होंने किसी और के लिए बनाने के लिए रख-, बना के रखी हुई थी, जो कि आके दो तीन दिन में वो मूर्ति ले जाने वाले थे, और उसके ऊपर एक सफ़ेद कलर का कपड़ा ढका हुआ था। उन्होंने कहा कि मैं, मेरे पास में एक मूर्ति रेडी है, आप देख लीजिए, अगर आपको पसंद आती है तो मैं वैसी ही मूर्ति बना दूंगा। तो इनको भी लगा अब इतनी देख के आए हुए तो ये भी देख लेते। जैसे ही उन्होंने कपड़ा निकाला उसका, अब यकीन मानिए बाबा इतने इतने हास्य चेहरे में, इतने हंसमुख चेहरे में है, इतना बढ़िया उनका फेशियल एक्सप्रेशन है कि जैसे वो देखते ही बस वो हम उन, हम उनको लेने ही आए हैं और वो तैयार हैं, इस तरीके से दिखते हैं बाबा हमारे यहाँ के। आप मैं, आपको मैं बताऊंगी, उनका भी फ़ोटो दिखाऊंगी, उनका भी चेहरा दिखाऊंगी आपको कि बाबा इतने सुंदर और इतने तैयार बैठे थे हम लोगों के लिए, ऐसा लग रहा था कि बस हमको इनको ले जाना है। जब बातचीत शुरू हुई तो पता चला कि अब साढ़े तीन फीट के मूर्ति के लिए क्या बोला जाए, कितना, क्या, कितना दाम देंगे बोला जाए। तो कहीं शायद, अब मुझे भी एग्जैक्ट याद नहीं, कुछ नाइन्टी फाइव थाउजेंड वगैरह के अप्रॉक्स कुछ हुआ था, जिसका टोकन ट्वेंटी थाउजेंड दिया हुआ था और देने के इसमें गए थे कि बीस हज़ार देंगे और खूब हो गया तो ऊपर में और पचहत्तर हज़ार दे पाएंगे, इससे ज़्यादा नहीं दे पाएंगे करेंगे। अब जब बात शुरू हुई तो सोचा गया कि बोले आप बताइए, शर्मा जी ने कहा आप बताइए कितने में कितना देंगे। अब ये सब बोलते बोलते तो ऐसा हो गया कि इतना ही कहूँगी मैं कि वो आखिरी में मूर्ति जो हमारे पास नाइन्टी फाइव थाउजेंड थे, उसी में एग्जैक्ट नाइन्टी फाइव थाउजेंड में वो मूर्ति हम लोगों ने परचेस की। और उसकी भी बात, वो जो मूर्ति थी जो ये लोग देख के आए थे, ये लोग भी यही जिद करके बैठे कि नहीं आप एक काम करो, यही मूर्ति हमको दे दो, दूसरी उनको बना के दो जिन्होंने आपको ऑर्डर दी है। उन्होंने कहा नहीं नहीं वो लेने के लिए आएंगे करके कहा। तो इन्होंने कहा एक बार आप यही मूर्ति दे दो हमको, आप उनसे प्लीज़ रिक्वेस्ट करो या उनको बोलो एक दस पंद्रह दिन में और आएंगे। बहुत ज़्यादा जब बातचीत हुई, सारी चीज़ें हुई, तो शर्मा जी ने उनसे बात की जिनके लिए मूर्ति बनाई थी। उन्होंने कहा नहीं मुझे अभी फिर भी पंद्रह बीस दिन लगेंगे आने के लिए करके। तो जब उन्होंने ये कहा तो फिर बोले ठीक है मैं रेडी रखता हूँ करके बना बताया उन्होंने। और वो जो मूर्ति थी जो ये लोग देख के आए हुए थे, वही मूर्ति आज बाबा के मंदिर में हमारे यहाँ स्थापना हुई है उस मूर्ति की। और ये एक ऐसा मिरेकल है कि जितना अमाउंट हमारे पास में था उसमें साढ़े तीन फुट की मूर्ति आना, वो भी वही बाबा आना, जो कि एक नज़र में देखते से आज इतने लोग दर्शन करने आते हैं और हर कोई यही बोलता है कि आपके बाबा का चेहरा बहुत हंसमुख है। देखते से ही ऐसा कंटेंट महसूस होता है, बहुत रिलैक्स महसूस होता है कि सही में बाबा बहुत खुश है यहाँ पे। और हमको इस चीज़ की बहुत तसल्ली है कि बाबा को देखते से ही जो बैठे वहाँ पक्का बहुत अच्छा फील होगा उनको, बहुत अच्छा एटमॉस्फेयर हो जाता है वहाँ का। तो ये है मेरे बाबा। और इसी के साथ में जुड़ते हुए मैं एक और बात आपसे शेयर करना चाहूँगी कि मुझ अभी तक के मैं बाबा ने मुझे एक छोटा सा कार्य दिया था वहाँ पे एक, कि मैं बाबा की शॉल चेंज करने जाती थी या बाबा को अभिषेक करती थी मैं। लेकिन धीरे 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 ऐसा होने लग गया कि अपने टाइम से या किसी इससे मैं नहीं कर पा रही थी। और वो कहीं ना कहीं एक गिल्ट महसूस होती थी कि मैं नहीं कर पा रही हूँ। इतना अब पहले तो नौकरी करती थी, अब तो खुद का बिज़नेस है, लेकिन फिर भी नहीं कर पा रही हूँ। बोलती ज़रूर थी मैं कि नहीं, मेरा जब खुद का बिज़नेस ये हो जाएगा तो मैं तो बाबा आपको अच्छे से समय दे पाऊँगी, अब ये नौकरी है ना, इसलिए समय नहीं दे पाती। लेकिन मनुष्य जो है ना, वो बहुत तर्क देता है, हर चीज़ में तर्क देता है। <laughs> ऐसा नहीं है जिसको करना होता है वो बराबर करता है। ये तो सिर्फ बोलने की बातें रहती हैं कि आज नहीं मैं कल, कल नहीं परसों। बट ऐसा हुआ कि ये गिल्ट लेके चल रही थी मैं कि मैं नहीं कर पा रही हूँ, कभी तबीयत गड़बड़ हो जाती थी, कभी कुछ होता था। तो इस सब चीज़ों के चलते एक दिन मैंने जस्ट ऐसे ही बोला था, बाबा मुझे ना आपको प्रसाद चढ़ाने की इच्छा हो रही है। और ये सब मेरे दिमाग में रात में चल रहा था कि मैं मेरे हस्बैंड को भी बोली थी, मैं बाबा को प्रसाद चढ़ाऊंगी, मैं अभी बाबा को प्रसाद चढ़ाना है मुझे, ऐसे जस्ट बोल के हम लोगों का कुछ डिस्कशन चल रहा था। तो ये बोले हाँ ठीक है, एक काम करते हैं, एक तो वर्धा रोड चलेंगे, नागपुर में वर्धा रोड पे भी एक बहुत अच्छा साईं मंदिर है, बोले वहाँ चढ़ा देना या तो फिर यहीं बाबा के पास में चढ़ा देना, या घर में नैवेद्य भी दिखाती हो तुम वो देख लेना। मैंने कहा ठीक है चलेगा। और मैं उस रात जब सोने के बाद में, मेरी एक बहुत डियर फ्रेंड है नेहा, नेहा उनके हस्बैंड, ये, ये हम लोग एक फैमिली फ्रेंड्स हैं हमारे, बहुत कनेक्ट है हम लोगों से, हम लोग उनसे। तो मैं, मेरे हस्बैंड, नेहा, नेहा के हस्बैंड, ऐसा हम लोग एक, एक तरह से, एक तरीके से एक रास्ते से गुजर रहे थे, ऐसे दिखाई दिया। और वो भी वैसे ही दिखाई दिया कि बिल्कुल बाजू से जिस रास्ते से हम लोग गुजर रहे हैं उसके बाजू में ऐसे एक जला हुआ या खंडर टाइप का कुछ घर दिखाई दिया मुझे, और उसके बीच बीच में ऐसी गैप्स थी। तो मेरी फ्रेंड जो है एक ड्रोन बोलते हैं जिसमें एक कटोरी रहती, कागज़ की कटोरी, उसमें जो खड़ा प्रसाद होता है वो खड़ा प्रसाद हाथ में लेके <coughs> हम जा रहे हैं। और जाते वक्त ऐसे ही मैं हूँ, मेरी फ्रेंड मेरे बाजू में थी और खड़ा प्रसाद हाथ में था, और मैं उसको बोल रही हूँ यार नेहा ये प्रसाद बाबा को खिलाना है, नेहा ये प्रसाद प्रसाद बाबा को खिलाना है यार, इतने दिन से इच्छा थी मेरी कि बाबा को प्रसाद खिलाना है, पता नहीं यार कब बनाऊंगी और कब लेके जाऊंगी समझ में नहीं आ रहा, अब ये बाबा को प्रसाद चढ़ाना है, कहाँ चढ़ाएंगे, ये बात कर रहे हैं और पता नहीं क्यों उसने ऐसा हाथ रख के वो चल रही थी प्रसाद चढ़ाना है बोल के। ऑल ऑफ अ सडन एक जो ऐसा एक जगह थी जहाँ पे खाली ऐसा वो एक दरवाज़ा कह लीजिए या एक खिड़की कह लीजिए, उसमें से एक जस्ट हाथ आके वो प्रसाद ले लिया।
अब लोग कहते हैं कि ये वो कुछ भी बोल सकते हैं, बट जो एक अंदर से महसूस होता है कि वो क्या था, तो वो वही खुशी महसूस हो रही थी जिस दिन मैंने बाबा को कहा था कि बाबा मेरे साथ में अगर आप हो तो मुझे महसूस कराओ कि आप मेरे साथ में हो। तो ये वो महसूस किया मैंने उस दिन जब वहाँ से उसके हाथ से वो प्रसाद लिया गया, तो मुझे महसूस हुआ कि बाबा ने ही उसके हाथ से वो प्रसाद लिया। और मुझे ये महसूस हो रहा था बार बार कि तेरा प्रसाद ले लिया है मैंने, मैंने तेरा प्रसाद अच्छे से ले लिया है, इसलिए तू चिंता मत कर, तूने मुझे प्रसाद चढ़ा चुकी है। ये जब मैंने फील किया तो मुझे ऐसा लगा कि क्या बात है, मैं इधर बोल रही हूँ बाबा मेरा प्रसाद, बाबा को प्रसाद चढ़ाना है, बाबा को प्रसाद चढ़ाना है, और देखो तो बाबा ने उस दिन रात में ही मेरे हाथ से वो प्रसाद ले लिया उन उसमें से, वो कटोरी से। तो ये ये एक ऐसा अनुभव है कि ये हर हर पल, हर छोटी छोटी जगह, हर हर जगह ऐसा मुझे महसूस कराते हैं कि मैं हूँ तुम्हारे साथ। और आप देख, आप भी समझते होंगे कि जब ऐसा होता है कि जब आप कहीं जा रहे हो या कुछ है, तो मैंने, मेरे हस्बैंड ने, मेरे बच्चे ने, हम लोगों ने हमारे बच्चे को भी बताया कि देखो तुम्हारे साथ में ऐसा कुछ होता है क्या। मेरे हस्बैंड मुझे कहते थे कि देखो तुम्हारे साथ में ऐसा होता है कि तुम कहीं जा रही हो तो तुम्हारे पहले तुमको कहीं ना कहीं बाबा दिखाई देंगे, तुम्हारे पहले कहीं ना कहीं बाबा पहुंचे होंगे, तुम्हारे पहले तुमको दिखाएंगे कि मैं यहाँ हूँ। ऐसा अगर तुमको कभी होता है तो मैंने हमेशा महसूस किया है, मैं गाड़ी चलाती जाती हूँ, कई बार तो ऐसा होता है कि हमको पता भी नहीं होता है कि मैं कहाँ जा रही हूँ, कई बार ब्लैंक हो जाती हूँ, बस ऐसा कहते हैं कि हमारे बॉडी को पता होता है कि हम जा रहे हैं बस। ऐसे में भी मैंने महसूस किया है कि जब ध्यान नहीं होता मेरा और अचानक से बाबा किसी गाड़ी पे दिख जाते हैं, कहीं स्टिकर दिख जाता है, कहीं ओम साई लिखा हुआ दिख जाता है, कहीं साई राम लिखा हुआ दिख जाता है, तो ऐसा कहीं दिखने के बाद में महसूस होता है कि नहीं, बिल्कुल सही है, हम जहाँ भी जाए, जब भी जाए, हमारे पहले बाबा होते हैं। किसी ऑटो में बैठूं, किसी से मिलने जाऊं, कहीं किसी से बात करनी हो, किसी केमिस्ट से मिलना हो, तो वहाँ मेरे से पहले बाबा पहुँचते हैं, मेरे से पहले वहाँ वो महसूस कराते हैं कि हाँ अब तू शुरू कर, मैं हूँ, देख ले यहाँ पे, मैं ज़रूर हूँ तेरे साथ में, तू यहाँ शुरू कर बात अपनी। तो इतना महसूस किया तो वो मैंने भी महसूस किया हुआ है, ये मेरे बेटे ने भी महसूस किया हुआ है कई बार कि हाँ मम्मा ऐसा होता है मेरे साथ में भी कि मैं अगर कहीं जा रहा हूँ तो अब वो मुझे बताता है देखो मम्मा अपने से पहले बाबा जा रहे हैं, अपने से पहले बाबा अपनी केयर कर रहे हैं। तो ये ऐसी कई सारी चीज़ें जुड़ के आई है, ऐसी कई सारी चीज़ें होती रही है और ऐसी कई सारी चीज़ें होती रहती है। मैं एक और आपसे अनुभव शेयर करना चाहूँगी। ये सारी जो है ये बाबा के अनुभव हैं, हम जो ये फील करते हैं, ये मिरेकल नहीं कहूँगी मैं, ये सारी चीज़ें जो ये है बाबा के अनुभव जो हम लोग फील करते हैं, या बाबा की जो लीलाएं हैं हम लोगों के, हम लोग जो महसूस करते हैं, ये सारी लीलाएं हैं बाबा की। तो इसमें मैं एक और चीज़ बताना चाहूँगी आपको कि मैं इस फरवरी में, अभी 2022 फरवरी में मैं आई थी अपने वही फ्रेंड्स के साथ में, नेहा के साथ में, उनके हस्बैंड के साथ में आई थी मैं। और तब मैंने कहा था कि बाबा मेरी ऐसी इच्छा है कि नहीं हूँ फाइनेंशियली उतनी स्टेबल, तो हर बार आने के लिए करके थोड़ा सोचना पड़ता है। आपने ही कहा हुआ है, कहा था कि सच्चरित्र में कि उधार करके या किसी से उधार लेके दर्शन के लिए मत आओ।
ऐसा कहने की वजह से जब भी मैं अपने हस्बैंड से बात करती थी, बाबा मुझे हमेशा वो ये याद दिलाते हैं आपकी ये बात कि बाबा उधार करके आने से मना करते हैं। तो मैंने तब से ये शुरू किया कि नहीं, आपके दर्शन को आऊँगी तो बिना उधार के आऊँगी। तो आपने ही वो मुझे स्ट्रेंथ दी, वही आपने मुझे ताकत दी और वही आपने सब अरेंजमेंट की कि मुझे कभी उधार लेके नहीं आना पड़ता है अभी। और उसी वक्त मैं बोल के आई थी कि मुझे ऐसा लग रहा था कि मेरा बर्थडे जो है अप्रैल में आता है, तो उस वक्त मैंने फ़रवरी में जब आई थी तो मैं जो एक बैकडोर से आपका दर्शन होता है, मुख दर्शन होता है कहिए, या तो फिर एक जनरल दर्शन करके बाहर निकल सकते हैं, ऐसा जो पोर्शन है, वहाँ मैं आके खड़ी हुई और आने के बाद में मैं आपसे बस बात कर रही थी कि बाबा देखो मैं आई हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगा, आप मुझे बुलाते हो हमेशा, ऐसे ही बुलाया करो, बस भूलो मत मुझे। ये जो मैं आपको हमेशा बोलती हूँ कि मुझे भूलो मत, मैं चाहे कितने भी मूर्खता कर लूँ, मैं कितने भी ऐसे कार्य कर लूँ कि जो आपको पसंद ना आए, एक तो ऐसी मती दो कि ऐसे कार्य ना करूँ और गलती से हो जाए तो माफ़ कर दो, माँ माँ हो तो माफ़ कर दो अपने बच्चों को। ये जब मैं आपको बोलती हूँ, ये सब मैं जब बात कर रही थी आपसे, तो ऑल ऑफ अ सडन ऐसा हुआ कि मैंने आपसे ये भी कहा, बाबा मेरा अप्रैल में बर्थडे है, फेब्रुअरी में मैं आई हूँ और फिर अप्रैल में आना है तो बहुत सोचना पड़ता है, इतने शॉर्ट ड्यूरेशन में आने के लिए भी आप समझ सकते हो कि सोचना पड़ता है। तो बस मेरी ये इच्छा है कि मेरे चार अप्रैल को मेरा बर्थडे है, तो आप मुझे बुला लो फिर से एक बार, देखो अगर बुला सको तो। यही मैं बात कर रही थी और आपके सामने में जो जो आपके दरबार में जो एक सिक्योरिटी गार्ड है, वो मुझे बोले कि कहाँ से आए हैं आप। मैंने उनको जस्ट बताया कि नागपुर से आई हूँ। और मैं उस वक्त बहुत इससे सोच रही थी कि मैं यहाँ के लोगों से भी पूछूँ, शिरडी के लोगों से भी पूछूँ कि ऐसा तो नहीं कि हम लोग ये फील करते, लोग कहते हैं कि आपके आपके सबकॉन्शियस माइंड में आप बाबा को फील करते हो ना, इसलिए आपको ऐसा लगता है, ऐसा होता है वगैरह। बट मैं जानना चाह रही थी कि ये तो मैं अनुभव कर रही हूँ आपके, आप मुझे ये अनुभव दे रहे हैं, लेकिन क्या यहाँ के लोग भी वो अनुभव करते हैं? और जो लोगों का कहना रहता है कि नहीं हम लोग, हमारे मन में होता है इसलिए वो ऐसा आता है। तो मैं जब यहाँ से उनसे बात कर रही थी सिक्योरिटी गार्ड से कि आप ऐसा फील करते हैं, तो उन्होंने कहा कि यहाँ बैठा जो भी व्यक्ति है जो उनके सानिध्य में आया हुआ है, ये हर व्यक्ति फील करता है, ये हर व्यक्ति खुद को फॉर्चुनेट समझता है, बहुत ज़्यादा बेनिफ मतलब बहुत ज़्यादा वो खुद को लकी समझता है कि वो बाबा के दरबार में इतने आसानी से कोई बाबा के दरबार में या बाबा के बुलाए बगैर नहीं आ सकता है। बाबा जब किसी का टाइम सही टाइम आता है तभी बाबा बुलाते हैं। ये जो बात है, बस इच्छा होनी चाहिए, आपका दृढ़ संकल्प होना चाहिए कि हाँ मुझे जाना है। तो बोले तब तक के बाबा ये अपनी परीक्षा लेते ही रहते हैं कि आप कितने ज़्यादा उसके लिए डिवोटेड हो, कितने ज़्यादा आपकी दृढ़ इच्छा है।
ये बाबा ज़रूर देखते रहते हैं। तो बोले यहाँ बैठा हुआ हर व्यक्ति जो है बाबा का अनुभव ले चुका है किसी ना किसी तरीके से। यहाँ बैठे हुए पंडित जी जो है, मैं तो सिक्योरिटी गार्ड हूँ, लेकिन मैं ये कहता हूँ कि आज मेरे मदर फादर जो है, मेरे माता पिता जो है, उनके पुण्य पुण्य कर्मों की वजह से आज मैं यहाँ पे हूँ कि आज मैं बाबा के दरबार में खड़ा हूँ। इतनी मेरी बात चली रही थी और इतने में दूसरे सिक्योरिटी गार्ड आके मुझे अचानक से पूछते हैं कि अरे आप काफ़ी दिनों बाद आए। मैं यकीन मानिए मैं उनको जानती तक नहीं हूँ, मैं उनको कहीं मुझे याद नहीं मैंने उनको देखा हुआ था। और वो मुझसे आके कहते हैं कि आप काफ़ी दिनों बाद आए इस बार, आप आए नहीं काफ़ी दिन हो गए, क्यों नहीं आए आप इतने इसमें ड्यूरेशन में। मैंने कहा अभी ये कोविड वगैरह था तो मैं जो सितंबर में आई उसके बाद मैं अभी आ पाई। बोले नहीं आप इसके बहुत लेट आए हैं, बोले आप करके मुझे बताएं। मैं बोली नहीं अभी मैं वही बोल रही थी कि बाबा को मैं यही कह रही थी कि मैं अभी अप्रैल में मेरा बर्थडे है तो बाबा अगर चाहें तो बुला सकते हैं मुझे, बाबा से यही विनती कर रही हूँ कि बुला लो मुझे बाबा मेरे बर्थडे के दिन, मैं चाहती हूँ आना। तो वो सिक्योरिटी गार्ड कहता है देखो मैं यकीन से आपको बताता हूँ, बोले कि ज़रूर आपको बाबा आपको चार अप्रैल के दिन बुलाएंगे करके। ये बोलने के बाद मैंने चलो बाय साईं बाबा ऐसा ही करे, बोली ऐसा हो जाए तो क्या ही बात हो जाए, ऐसा सोच के मैं बाहर आ गई। मेरे फ्रेंड्स से डिस्कस किया, सब बातें डिस्कस हो रही थी और घर पे आई। घर पे आने के बाद मैं अपने नित्य नियम कर्म शुरू हो गए। But all of a sudden मैंने मार्च में अपने हस्बैंड से पूछा, बोली चलो एक बार पूछ लेते। मैंने देखा अकोमोडेशन भी अवेलेबल था शिरडी में और मैंने चलो बात करके देखते हैं, कहीं ऐसा ना वो हाँ बोलना चाहे, मैंने पूछा ही नहीं, इसलिए मैंने फिर उनसे बात की। जस्ट उनको पूछा, मैं बोली देखते हैं क्या चलते हैं मेरे बर्थडे के दिन शिरडी। और सडनली वो बोल पड़े हाँ देख लो रिजर्वेशन देख लो, चलते हैं शिरडी। और जैसे ही मैंने देखा, जबकि मार्च में देख रही थी, मुझे रेलवे टिकट्स भी अवेलेबल मिल गई, उस दिन अकोमोडेशन भी अवेलेबल मिल गया मुझे। और यहाँ आने के बाद में इतने अच्छे दर्शन हुए हैं कि मतलब सच में बाबा का बहुत प्रेशियस गिफ्ट था उस दिन का मुझे, कि मेरे बर्थडे का सबसे प्यारा गिफ्ट अगर मुझे दिया बाबा ने तो उनके दर्शन के लिए बुला लिया उन्होंने मुझे। तो ये ये ऐसे अनुभव है, ये ऐसे हम लोगों को फील कराते या ऐसे हम लोग उनकी लीला लीलाएं, अनंत लीलाएं हम ये ऐसे सुनने में भी आती है, उसका अनुभव भी होता है। मैं सारे भक्तों से यही कहूँगी कि आप श्रद्धा रखिए, आप सबूरी रखिए, बाबा ज़रूर हमारे साथ में थे, है और हमेशा रहेंगे। उनके ग्यारह वचन हमने कभी नहीं भूलने हैं कि वो हमेशा ही हमारे साथ हैं। इसी के साथ ओम साई राम, जय साई राम।
आओ साईं मेरे साईं साईं बाबा।
MERE SAI MERA VISHWAS।